परम पूज्य गुरुदेव द्वारा संकल्पित अनुष्ठान के अंतर्गत 24 वर्ष में 24 लक्ष जप के 24 महापुरश्चरण पूरे हो जाने पर उस जप की आहुतियों का सनातन क्रम पूरा करना ही था। उसके बिना वह असाधारण तप अधूरा ही रह जाता। इसके लिए 24 लाख आहुतियों का महायज्ञ होना था। इसको अनेक वर्षों तक लंबा खींचने की अपेक्षा यह उपयुक्त समझा गया कि सहस कुंडी गायत्री महायज्ञ का आयोजन किया जाए और उसमें एक लाख याज्ञिकों द्वारा पाँच दिन तक यज्ञ चलाया जाए। वो सन उन्नीस सौ अट्ठावन कार्तिक सुदी एकादशी से पूर्णिमा तक संपन्न हुआ। कठिनाई ये थी कि याज्ञिक कहाँ से जुटाए जाए। इतने बड़े यज्ञ के लिए शाकल्य, घी, समिधा, यज्ञ मंडप, प्रवचन पंडाल, आगंतुकों के लिए निवास, भोजन, पानी, सफाई, रोशनी आदि का प्रबंध कैसे हो? इतने लोगों के लिए एक साथ तंबू लगाने जैसी भूमि कहाँ से मिले? राशन पकाने, परोसने वाले आदि की छोटी छोटी क्रियाएं ऐसी थीं जिसके लिए प्रचुर धन की व्यवस्था करनी थी। इतने गायत्री साधकों को निमंत्रण कैसे पहुंचे? बसों, रेलों का इतना प्रबंध, एक ही दिन में लाखों की भीड़ का आना, एक ही दिन में जाना किस प्रकार बन पड़े? पूज्य गुरुदेव की जेब में केवल पांच हजार रुपये थे। खर्च था पचास लाख रुपये का। सामान्य बुद्धि काम नहीं कर सकती कि यह असंभव संभव कैसे हो सकेगा, विशेषतया तब जबकि सार्वजनिक चंदा उगाहने की नीति आरंभ से अंत तक नहीं रही। कार्यकर्ता एक दर्जन से अधिक नहीं थे। सोचने विचारने में ही ढेरों समय चला गया, पर कुछ करते धरते नहीं बन पड़ा। समय आया और दैवी चमत्कार की तरह एक एक करके सभी गुत्थियां सुलझती गई। देश के कोने कोने के गायत्री उपासकों को निमंत्रण पत्र पहुंचे। वे ठीक समय पर आए। एक लाख याज्ञिक, तीन लाख दर्शनार्थी तीर्थयात्री जो साथ में आए थे। चार लाख को ठहरने, खिलाने आदि का प्रबंध करना पड़ा। सभी कार्य ऐसी सुंदरता एवं सुव्यवस्था से संपन्न हुआ कि सात मील के दायरे में ऋषियों के नाम पर सात नगर बस गए। तंबुओं की लाइन ने कुंभ का मेला फीका कर दिया। बिना मूल्य भोजन वाले सात लंगर दिन रात चलते रहे। सफाई, रोशनी में कोई कमी नहीं आई। कोई भूखा या बिना आच्छादन के न रहा। सभी क्रमबद्ध रूप से भव्य यज्ञ मंडप में आहुतियां देते रहे। न एक पैसे की चोरी हुई, न किसी को ठोकर लगने जैसी दुर्घटना का सामना करना पड़ा।
राशन भंडार अक्षय हो गया। आसपास के दर्शकों की भीड़ टूट पड़ी। समूचा समुदाय दस लाख के करीब जा पहुंचा। भव्यता और श्रद्धा उमड़ी पड़ती थी। लोगों को एक ही बात कहते सुना गया कि इतना विशाल और सुव्यवस्थित आयोजन उनमें से किसी ने नहीं देखा। हजारों लाउडस्पीकर, हजारों जनरेटर, पानी, रोशनी, सूचना आदि का काम कर रहे थे। सातों नगरों में टेलीफोन फिट थे। स्वयंसेवक इतने कि सारा काम हाथों हाथ उठा लिया गया। अव्यवस्था नाम की कोई चीज कहीं देखने में नहीं आई। जहां तहां दान पेटियां रखी थी, उन्हीं में पड़ी रेजगारी से समूचा खर्च चल गया। न पैसे की कमी पड़ी न बचत। इसी अवसर पर भावनाशील याज्ञिकों को प्रवचन पंडाल में एकत्रित करके गायत्री परिवार का गठन किया गया। सदस्यता शुल्क एक माला गायत्री जप। संगठन एवं प्रचार कार्यों के लिए एक घंटा नित्य समयदान। मिशन बनकर रातों रात खड़ा हो गया और उपासना, साधना, आराधना का कार्यक्रम स्थानीय परिस्थितियों की मनःस्थिति के अनुरूप चल पड़ा। यज्ञ आयोजन जितना चमत्कारी था उतना ही यह भी कि एक रात में एक लाख सदस्यों वाला संगठन बन पड़ा और विदाई के बाद निर्धारित कार्यक्रमों को पूरा करने में प्राणपण से जुट पड़ा। प्रक्रिया को अध्यात्म का प्रथम चमत्कार कह सकते हैं। आगंतुकों, स्वयंसेवकों, व्यवस्थापकों, सहायकों पास कोई दिव्य व्यक्ति पहुंचा और उसी ने सबको इस आयोजन की भूमिका निभाने के लिए बाधित किया। सफलता का श्रेय किसी व्यक्ति को नहीं, दिव्य सत्ता को ही मिलना चाहिए, जिसके हाथों गुरुदेव ने अपने को बेचकर उसे खरीद लिया था। दूसरा चमत्कार है इतने ऊंचे स्तर के भावनाशील और कर्मठ कार्यकर्ताओं का अनन्य सहयोगी के रूप में बिना किसी वेतन के मिल जाना। इसका प्रथम श्री गणेश माताजी से हुआ। गुरुदेव की धर्मपत्नी शक्ति स्वरूपा माता भगवती देवी को हर कोई माताजी कहता है।
वे जिस दिन से जुड़ी उसी दिन से उन्हीं की काया छाया बन गईं।
घर गृहस्थी का काम तो राय रत्ती जितना था, समूचा दायित्व मिशन का, उसके कार्यकर्ताओं का प्रबंध करना। वे अन्नपूर्णा बनकर रहीं और साथ ही स्नेह वात्सल्य का अमृत भी संपर्क में आने वालों को पिलाती रहीं। परम पूज्य गुरुदेव की प्रज्ञा और वंदनीय माताजी की श्रद्धा का समन्वय एक जादू बन गया। उसके सहारे लाखों का हृदय जीत लिया गया। जिसकी भी आत्मीयता सघन हुई उसे नवसृजन में जुटने की प्रेरणा मिली। माताजी की श्रमशीलता, सादगी, शालीनता, ममता और व्यवस्था बुद्धि ने इतना बड़ा काम किया कि जो उनके संपर्क में आया जन्म भर अपने को उन्हीं की संतान मानता रहा। ये भाव गरिमा उनकी इस वृद्धावस्था में भी।
घटी नहीं है वरन आयु के साथ साथ बढ़ती ही आई है। पूज्य गुरुदेव कभी कभी सुविधानुसार जब भी उनकी चर्चा करते थे तो उन्हें नारी शरीर में दिव्यलोक से अवतरित हुई प्रतिमा गंगा समतुल्य कहते थे। पूज्य गुरुदेव के कार्यों में आधे से अधिक सफलता का श्रेय माताजी को ही है। उनकी ममता अमृतोपम है। वह थकों में नवजीवन और हारे हुए में प्रचंड प्राण भरती है। कोई चाहे तो इस स्वर्ण सुयोग को भी अध्यात्म का एक चमत्कार कह सकता है। आलोक बिखरा तो उसने असंख्य भावनाशीलों को प्रभावित ही नहीं तरंगित भी किया। गायत्री तपोभूमि, युग निर्माण योजना, शांतिकुंज और ब्रह्मवर्चस में जो कार्यकर्ता काम करते हैं, उनमें से अधिकांश ग्रेजुएट स्तर के शिक्षित और औसतन दो हजार रुपया मासिक कमाने वाले थे। हरिद्वार और मथुरा के आश्रमों में उनकी संख्या 500 से अधिक है। कार्य क्षेत्र में फैले हुए प्रायः दस हजार हैं। वे अपना समय घर परिवार को नाम मात्र को देते हैं। सोते जागते मिशन के निमित्त ही सोचते करते रहते हैं। इस समुदाय में आधी से अधिक संख्या ऐसी है जो अपने पुराने संग्रह के आधार पर खर्च चलाते हैं। जिनकी स्थिति वैसी संपन्न नहीं है वे भोजन वस्त्र मात्र की राशि मिशन से लेते हैं। आपातकाल के लिए कोई कुछ बचाता नहीं। ऐसा प्रसंग आता है तो उनकी आवश्यकता मिशन पूरी कर देता है। उसे साधु ब्राह्मण परंपरा का आधुनिक एवं उद्देश्यपूर्ण संस्करण कह सकते हैं। इस स्तर के कर्मठ और आदर्शवादी सहयोगी अन्य किसी को कदाचित ही इन दिनों उपलब्ध हो रहे हों। उन सबके नामों का, योग्यताओं का, पुरुषार्थों का, त्यागों का उल्लेख तो यहाँ संभव नहीं, पर उनमें से प्रत्येक ऐसा है जिसकी गुणगाथा में एक एक पुस्तक बन सकती है। इस युग में ऐसी प्रतिभाओं का एक छत्र के नीचे एकत्रित को जाना कांग्रेस के स्वतंत्रता आंदोलन एवं बुद्ध के भिक्षु समुदायों का स्मरण दिलाता है और एक चमत्कार जैसा प्रतीत होता है। प्रज्ञा मिशन की अपनी पांच इमारतें हैं। एक, गुरुदेव की जन्मभूमि आंवलखेड़ा, दो, मथुरा की गायत्री तपोभूमि और तीन, युग निर्माण योजना, चार, हरिद्वार की शांतिकुंज, गायत्री नगर और पांच, ब्रह्मवर्चस शोध संस्थान। ये सभी बी वर्ष के भीतर बनी है। इन सबको एक स्थान पर एकत्रित कर लिया जाए तो किसी बड़े विश्वविद्यालय से वे कम नहीं वरन अधिक ही बैठेगी। इनका आरंभ गुरुदेव ने अपनी खुद काश्त की जमीन और विशाल जमींदारी के उन्मूलन पर मिली पुनर्वास राशि से किया था।
वह धन एक लाख से अधिक नहीं था। परिवार को पैतृक संपदा नहीं दी, वरन उन्हें स्वावलंबन के आधार पर निर्वाह करने की सलाह दी। भव्य इमारतों को देखते हुए वह राशि नगण्य ही कही जा सकती है। चंदा मांगने की परंपरा आरंभ से नहीं अपनाई गई। सेठ साहूकारों या सरकार से भी कोई आर्थिक अनुदान नहीं मिला। परिजन एक मुट्ठी अनाज या दस पैसे की राशि निकालते रहे। उसका एक अंश संस्था को पहुंचता रहा। स्वेच्छा सहयोग भी कईयों ने कार्य का महत्व देखते हुए दिया। इस प्रक्रिया से जो सहयोग मिलता रहा उसी ने ये भव्य इमारतें बना दी। आंवलखेड़ा, आगरा से सत्रह मील सड़क किनारे में एक हाई स्कूल, एक कन्या हाई स्कूल, अस्पताल, डाकखाना, सहकारी समिति, नर्स, सरकारी कार्यालय, सहकारी बैंक आदि कार्यक्रम चलते हैं। इनमें चलती गतिविधियों से सैकड़ों छात्र, सैकड़ों छात्राओं, सैकड़ों मरीज, महिलाएं तथा कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन मिलता है। साथ में जुड़ा भव्य गायत्री मंदिर भी है, जहां कथा कीर्तन का सिलसिला चलता ही रहता है। गायत्री तपोभूमि मथुरा में भव्य देवालय, तीर्थों का जल रज, 240 करोड़ गायत्री मंत्र लेखन, नित्य यज्ञ, स्वावलंबन विद्यालय, नियमित जप, ध्यान जैसे कार्यक्रम चलते हैं। छात्रों के लिए निःशुल्क शिक्षा तथा छात्रावास का प्रबंध है। युग निर्माण योजना का प्रमुख कार्य युग साहित्य का प्रकाशन है। निजी विशालकाय प्रेस है, जिसमें कितनी ही भाषाओं की पत्रिकाएं प्रकाशित होती हैं तथा युग साहित्य छपता भी यहाँ है। मशीन कक्ष में साहित्य स्टोर का विस्तार देखते ही बनता है। शुद्ध हवन सामग्री लागत मूल्य पर देने का प्रबंध है। प्रज्ञा पुस्तकालय, स्वाध्याय मंडलों का सूत्र संचालन भी यहीं से होता है। कार्य विस्तार को देखते हुए सरकार ने इसी इमारत में गायत्री तपोभूमि पोस्ट ऑफिस भी खोल दिया है, जो कार्य और कर्मचारियों की दृष्टि से मथुरा हेड पोस्ट ऑफिस के उपरांत दूसरे नंबर का बड़ा डाकखाना है। बैंक का दफ्तर भी इसी इमारत में है। इससे साहित्य पार्सलों तथा पत्रिकाओं को देश देशांतरों में भेजने की व्यवस्था सरल पड़ती है। मिशन की सभी पत्रिकाओं की ग्राहक संख्या छह लाख के लगभग है। अकेली अखंड ज्योति ही साढ़े तीन लाख के करीब छपती है। इसका दफ्तर भी इन्हीं इमारतों से सटा हुआ है। मथुरा में तीर्थयात्रियों की बड़ी संख्या इस भव्य आश्रम को देखने आती है और उसे देखकर अनुमान लगाती है कि ईसाई मिशन जैसी यह योजना अपने धन की भारत में अनोखी है।
हरिद्वार का शांति कुंज पूज्य गुरुदेव की तपस्थली एवं वंदनीय माताजी की वर्तमान साधना स्थली है। साधना को सही स्थान, सही मार्गदर्शन में करने वाले परिजन यहाँ आते, ठहरते रहते हैं। पाँच पाँच दिन के प्रज्ञा परिजन सत्र और एक एक महीने के युग शिल्पी सत्रों का उपक्रम यहाँ निरंतर चलता रहता है। युग शिल्पी प्रधानतया संगीत, प्रवचन एवं पौरोहित्य प्रक्रिया सीखते हैं। इस माध्यम से अब तक हजारों प्रचारक प्रशिक्षित किए जा चुके हैं, जो अपने अपने क्षेत्रों में जन जागरण और प्रज्ञा मिशन का रचनात्मक कार्य बड़ी तत्परता और सफलता के साथ संपन्न करते रहते हैं। शांति कुंज में देवात्मा हिमालय का अनोखा है। तीर्थ परंपरा का यहाँ की गतिविधियों में समग्र समावेश किया गया है। प्राचीन काल के तीर्थों में छात्रों के गुरुकुल, वानप्रस्थों के आरण्यक और सर्वसाधारण को जीवन कला का प्रशिक्षण, इस पुण्य परंपरा का शांति कुंज की कार्य पद्धति में समग्र समावेश है। भारत के प्रमुख तीर्थों के विशालकाय चित्रों को मंदिर स्तर के कक्षों में सजाया गया है। गायत्री माता का मंदिर एवं ऋषियों की भव्य प्रतिमाएं भी इसी क्षेत्र में स्थापित है। नौ कुंडी यज्ञशाला में नित्य दो घंटे गायत्री यज्ञ होता है एवं अखंड रुद्राभिषेक की प्रक्रिया चलती है। जिस अखंड घृत दीप पर गुरुदेव ने अपने महापुरश्चरण पूरे किए थे वो छियासठ वर्षों से अनवरत जल रहा है। इसके दर्शन भी प्रातःकाल वंदनीय माताजी को प्रणाम करते समय सभी को होते हैं। तीर्थ परंपरा के अनेकों पक्ष ऐसे हैं जिन्हें इस पुण्य भूमि में मूर्तिमान एवं गतिशील देखा जा सकता है। उदाहरणार्थ चरक परंपरा का पुनर्जीवन लिया जा सकता है। गायत्री नगर में सुवितरित जड़ी बूटी उद्यान है। उसमें देश के कोने कोने से दुर्लभ जड़ी बूटियों का उद्यान लगाया गया है। उनके नए गुण धर्मों का वैज्ञानिक परीक्षण करने के लिए आधुनिक यंत्र उपकरणों की प्रयोगशाला लगी है, जिसमें ये सिद्ध किया जाता है कि किस व्याधि का निवारण किस प्रकार की वनौषधि से किस प्रकार हो सकना संभव है। एलोपैथी की फार्माकोपिया के समतुल्य वनौषधि विज्ञान को ऐसा स्वरूप दिया जा रहा है जिसे संसार भर के चिकित्सा शास्त्री मान्यता प्रदान कर सके। 103। अध्यात्म क्या था? होना चाहिए? प्रत्यक्षवाद। Four views 59 minutes ago डिगल साधना प्रयोजन के लिए जो लोग यहाँ आते हैं उनका शारीरिक मानसिक परीक्षण करने वाले उपकरण इसी कक्ष में है। साधना बताने से पूर्व ये जांचा जाता है कि किसकी स्थिति कैसी है और उसे किस प्रकार की साधना करनी चाहिए। जाते समय भी ये देखा जाता है कि उसकी स्थिति में क्या अंतर पड़ा तथा भविष्य में उसे क्या करते रहना चाहिए।
व्यक्ति की स्थिति के अनुरूप साधनाएं बताने की प्रक्रिया मात्र इस एक ही स्थान में चलती है। शेष स्थानों में तो सभी गधे घोड़ों को एक ही लाठी से हाँका जाता है। फलस्वरूप की गई साधनाएं अस्त व्यस्त हो जाती हैं। पाँच दिन के या एक महीने के सत्रों में शिक्षार्थियों को उनकी शारीरिक, मानसिक आवश्यकताओं के लिए जिन वनस्पतियों की आवश्यकता है उनका परामर्श भी दिया जाता है और यथासंभव उन्हें उपलब्ध भी कराया जाता है। यह व्यवस्था अब इस सीमा तक बढ़ गई है कि योग शिल्पी सत्र में सम्मिलित होने वालों को फर्स्ट एड, होम नर्सिंग आदि के कोर्स भी पूरे करा दिए जाते हैं। वनौषधियों को अपने स्थानों में लगाकर उनका उपयोग पारिवारिक स्वास्थ्य के निमित्त भी करना सिखा दिया जाता है। प्रशिक्षण का क्रम आश्रम की संपूर्ण व्यवस्था में ओतप्रोत है। आश्रमवासी गृहस्थों के बच्चों के लिए गुरुकुल का प्रबंध है। ये गुरुकुल सरकारी मान्यता प्राप्त भी है। महिलाओं की शिक्षण कक्षाएं अपने धन की अनोखी हैं। उन्हें वे विषय पढ़ाए जाते हैं जो परिवार निर्माण के संबंध में आवश्यक है। मिशन का कार्यक्षेत्र अभी हिंदी भाषी लोगों तक सीमित है। अनायास ही उसका विस्तार देश भर में हो रहा है और उसकी लपेट में सभी भाषा भाषी क्षेत्र आ रहे हैं। सभी धर्म संप्रदायों में भी विचार क्रांति के सूत्रों को संजोया जा रहा है। मात्र हिंदू धर्म या हिंदी भाषी लोगों तक उसे सीमाबद्ध नहीं किया जा सकता। इसी संभावना को देखते हुए एक सर्वधर्म समन्वय एवं विश्व की समस्त भाषाओं का नालंदा एवं तक्षशिला स्तर का विश्वविद्यालय शांति कुंज हरिद्वार में खोला गया है। अगले दिनों भारतीय संस्कृति विश्व संस्कृति बनेगी। आज कहीं भी भारतीय संस्कृति की महत्ता, गरिमा दर्शनी वाली कोई संस्था कहीं है नहीं। उसी की एक विशाल स्थापना शांति कुंज में की जा रही है, जहां भारतीय संस्कृति के हर पक्ष का गहराई से विवेचन किया जाए एवं विश्व के नागरिकों को प्रशिक्षण भी दिया जा सके। आश्रम में शिक्षार्थियों तथा आगंतुकों की भारी भीड़ लगी रहती है। उन सब का सार्वजनिक शिक्षण सायंकाल प्रज्ञा पुराण कथा संगीत कीर्तन के माध्यम से होता है। आश्रम का एक विशिष्ट विभाग वीडियो फिल्मों का है। मिशन की विचारधारा को व्यापक बनाने के लिए सभी केंद्रों में इन वीडियो फिल्मों को भविष्य में अनवरत रूप से भेजा जाएगा। पिछले दिनों तो पूज्य गुरुदेव एवं माताजी आदि के जीवनोत्कर्ष और अध्यात्म विज्ञान का स्वरूप समझाने वाले प्रवचन तथा जीवन प्रसंग पर आधारित वीडियो फिल्म ही प्रस्तुत की गई है। अगले दिनों इस विषय का इतना अधिक और इतना समग्र स्वरूप बनने जा रहा है जिसमें आज की स्थिति के अनुरूप लोक शिक्षण लोकप्रिय माध्यमों से किया जा सके।
फिल्म दर्शक, समाचार पत्र पाठकों से भी अधिक है। इसलिए इतने लोकप्रिय माध्यम को अछूता छोड़ा नहीं जा सकता। अतः शांति कुंज का ये नया निश्चय है कि प्रेस प्रकाशन की तरह वीडियो फिल्मों की एक सुवितरित योजना को इस प्रकार विकसित किया जा सके कि उससे सभी भाषाओं और सभी संप्रदायों के लोग समान रूप से लाभ उठा सके। युग पुरुष, ऋषि चिंतन एवं संजीवनी साधना नामक फिल्मों से उन्नीस सौ नवासी माइनस नब्बे में हुई शुरुआत अगले दिनों और विशालकाय रूप लेगी। मिशन का विस्तार 50 लाख लोगों तक हो जाने के कारण उसके सदस्य हरिद्वार तीर्थ यात्रा आदि के निमित्त आते रहते हैं, जिनके ठहरने से लेकर भोजन तक का निःशुल्क प्रबंध किया गया है। ये भंडारा अनवरत रूप से चलता रहता है। सभी यहाँ बिना किसी भेदभाव के प्रसाद पाते हैं। प्रज्ञा परिजनों की निजी आध्यात्मिक और सांसारिक समस्याएं भी होती हैं। उन्हें सुझाने के लिए मात्र पत्र व्यवहार ही एक माध्यम है। रचनात्मक कार्यों में संलग्न होने, उतार चढ़ावों का सामना करने के लिए भी इतने अधिक लोगों के साथ संपर्क इसी माध्यम से रखा जा सकता है। इसलिए पत्राचार विद्यालय विभाग के रूप में एक अतिरिक्त कार्य पद्धति यहाँ चलती है। औसतन तीन हजार पत्रों का नित्य आना और उनका उत्तर यथासमय चला जाना, ये कार्य भी अपने आप में अद्भुत है। पिछले दिनों इस विभाग को कंप्यूटर व्यवस्था से जोड़ा गया है। सरकार ने कार्य एक विस्तार को देखते हुए शांति कुंज नाम से एक पोस्ट ऑफिस की व्यवस्था भी कर दी है, जिसके साथ तार घर भी जुड़ा हुआ है। साहित्य सृजन का कार्य शांति कुंज में ही होता है। आरंभिक दिनों में भारतीय संस्कृति का स्वरूप प्रगति परायण सिद्ध करने के लिए आर्ष साहित्य के अनुवाद और प्रकाशन का कार्य हाथ में लिया गया था। उसके अंतर्गत चारों वेद, 108 उपनिषद, छहों दर्शन, 24 स्मृतियां, आरण्यक, ब्राह्मण, योग वशिष्ठ आदि पुरातन ग्रंथों को सस्ते दाम में जन जन तक पहुंचाने का प्रयत्न किया गया था, जो पूर्ण रूपेण सफल रहा। इस प्रयास ने भारतीय संस्कृति के अध्येताओं और प्रेमियों को एक नया प्रकाश दिया। वे प्रतिगामिता से प्रगतिशीलता की ओर मुड़े।
इसके उपरांत ये लेखन कार्य व्यक्ति निर्माण, परिवार निर्माण, समाज निर्माण की दिशा में मुड़ा। उसमें नैतिक क्रांति को प्रमुखता दी। ऐसी लगभग 500 पुस्तकें अब तक प्रकाशित हो चुकी हैं, जिनमें अध्यात्म और विज्ञान के समन्वय की एक सीरीज भी सम्मिलित है।
कथा कीर्तन देश में धर्म प्रचार का बड़ा उपयोगी माध्यम साबित हुआ है।
उस आधार को अपनाकर युग संगीत के टेप, कैसेट्स भी बनते और प्रसारित होते रहते हैं। उन्हें अच्छी ख्याति मिली है। इसी प्रकार प्रज्ञा पुराण नामक एक ग्रंथ का सृजन नए सिरे से हुआ है। उसके पांच विशालकाय खंड अब तक छप चुके हैं। उन्हें प्राचीन पुराणों के स्तर का बनाया गया है। संस्कृत के श्लोक और टीका, इसके अतिरिक्त श्लोकों के साथ पुरातन कथाएं इस प्रकार गूंथी गई हैं कि उनके माध्यम से आधुनिक समस्याओं का प्रगतिशील समाधान पुरातन इतिहास पुराणों में ढूंढा जा सकता है। प्रज्ञा पुराण के चार खंडों का मूल्य लगभग 140 रुपया हो जाने पर भी विज्ञ समाज में इसकी भारी मांग रही है। कई संस्करण छप चुके हैं और अन्य भाषाओं में भी अनुवाद हो रहा। मुद्रण प्रकाशन का कार्य युग निर्माण प्रेस मथुरा में होता है। एक छोटा प्रेस युग्यांत चेतना प्रेस नाम से हरिद्वार में भी है, जिसमें तात्कालिक आवश्यकता की सामग्री छाप ली जाती है। मिशन की कई पत्रिकाएं प्रकाशित होती हैं, जिनका लेखन संपादन एक ही कलम से होता रहा। पूज्य गुरुदेव ने जीवन भर लेखनी की साधना नियमित चार घंटे प्रतिदिन लेखन के माध्यम से की। अपने पीछे वे एक सशक्त तंत्र छोड़ गए हैं, जो उन्हीं के विचारों को प्रस्तुत करता रहेगा। स्वयं उनने जो जीवन भर लिखा वो उनके वजन से दुगुना है। अखंड ज्योति और युग निर्माण योजना हिंदी पत्रिकाएं हैं। इससे पूर्व उन्हें मराठी, बंगाली, पंजाबी में भी छापा जाता था। इन दिनों कागज की अत्यधिक महंगाई के कारण तीनों बंद हैं, पर थोड़ी सी अनुकूलता होते ही न केवल बंद पत्रिकाओं को फिर से आरंभ किया जाएगा, वरन अंग्रेजी तथा दक्षिण भारत की भाषाओं में भी इन्हें प्रकाशित करने की योजना है। इस बीच अन्य भाषा भाषियों तथा विदेशों के लिए अंग्रेजी में फोल्डर प्रकाशन योजना चल रही है। अब तक महत्वपूर्ण विषयों पर 50 फोल्डर प्रकाशित हो चुके हैं। आगे और भी छपते रहेंगे। हिंदी में तो ऐसे स्वल्प मूल्य के ट्रैक्टों का 600 की संख्या में अलग से प्रकाशन हो चुका है। खगोल विद्या में भारत अग्रणी रहा है। ज्योतिष की व्यापक और सही खोज का इतिहास भारत से ही आरंभ होता है, पर दुर्भाग्य ही कहना चाहिए कि उसे भ्रम जंजाल के रूप में विकसित किया गया और ज्योतिषियों ने उसे भविष्य कथन का माध्यम बनाकर उल्लू सीधा करना आरंभ कर दिया।
ज्योतिर्विज्ञान का समय समय पर ग्रह गणित दृश्य पर्यवेक्षण के आधार पर संशोधन होता रहा है। कारण कि घंटा मिनट के हिसाब से ग्रहों की चाल ऐसी नहीं है जिससे गणित अनुबंधों में बाधा आ सके। उनमें समय समय पर अंतर पड़ता रहता है। उसे दृश्य के आधार पर ही संशोधन की आवश्यकता पड़ती है। इस कार्य के लिए वैद्यशालाएं विनिर्मित होती रही हैं। अभी भी दिल्ली, जयपुर, उज्जैन, बनारस, बेंगलुरु आदि में पुरातन वैधशालाएं जिस तिस रूप में विद्यमान है। नए सिरे से इनका सामयिक एवं सार संक्षेप जैसा स्वरूप शांति कुंज में समग्र वैधशाला खड़ी करने के रूप में विनिर्मित किया गया है। इसमें प्राचीन यंत्र उपकरणों के अतिरिक्त आधुनिक दूरबीनों का भी प्रयोग अंतरिक्षीय जांच पड़ताल के लिए किया जाता है। इस वैधशाला की कसौटी पर कसने के उपरांत हर वर्ष पंचांग प्रकाशित होता है। साथ ही इस प्रकार का ज्योतिष प्रशिक्षण भी चलता है कि हर स्थान का निजी पलमा के आधार पर पंचांग बनाना हर गणितज्ञ के लिए संभव हो सके। क्षेत्र विशेष पर पड़ने वाले अंतर्ग्रही प्रभाव को जानने के लिए स्थानीय पंचांग ही सार्थक होता है। स्थानीय पंचांग बनाने की विद्या बताने वाला देश भर का यही एक विद्यालय है। इसमें सूर्य मंदिर, ग्रह विद्या की प्रदर्शनी तथा सूर्य शक्ति से ऊर्जा उत्पन्न करने वाले विशालकाय बहुमूल्य संयंत्र भी देखने ही योग्य है। शांति कुंज की यह प्रक्रिया दर्शकों को आश्चर्यचकित कर देती है। शांति कुंज के निर्माण में अदृश्य प्रेरणाओं ने काम किया, पर उसके शुभारंभ में माताजी का उत्साह ही अग्रणी रहा। उनने इस आश्रम की रूपरेखा बनाई। प्रवेश करते ही छह वर्ष में संपन्न हुआ अखंड गायत्री महापुरश्चरण कुमारिकाओं द्वारा संपन्न कराया गया। जो कन्याएं इसमें भाग लेने आई, उन्हें उच्च शिक्षा उपलब्ध कराई और संगीत का भी अच्छा बोध कराया। अनुष्ठान और कन्या प्रशिक्षण साथ चला। महिला जागृति के संबंध में अत्यधिक उत्साह होने के कारण माता जी ने महिला जागृति नामक पत्रिका भी निकाली। वो छह वर्ष तक उन्हीं के तत्वावधान में प्रकाशित होती संख्या भी बीस हजार के करीब पहुंच चुकी थी। पर मिशन के ग्राहक इतने अधिक कार्य उनके सिर पर आ गए कि संपादन प्रकाशन का दायित्व वे लगातार न चला सकी और उसे नई व्यवस्था बन पढ़ने तक के लिए स्थगित कर दिया गया। माताजी ने उन्हीं दिनों एक कन्या विद्यालय भी चलाया। शांति कुंज में माताजी का संरक्षण शिक्षण प्राप्त करने पर बच्चियों की जो आशाजनक प्रगति हुई उसे देखते हुए मिशन के कार्यकर्ता वर्ग ने अपनी कन्याओं को भी भेजना आरंभ कर दिया।
उनके लिए स्वतंत्र प्रशिक्षण व्यवस्था खड़ी की गई। संगीत प्रवचन का कौशल भी उसमें सम्मिलित था। जब वे प्रवीण होने लगी तो एक प्रयोग ये किया गया कि पांच पांच सुयोग्य कन्याओं के जत्थे आश्रम की कारों में बिठाकर शाखा केंद्रों में महिला जागरण संबंधी अनेकानेक समस्याओं पर प्रकाश डालते हुए महिला सम्मेलन एवं संगठन करने के लिए भेजे गए। उनके कार्य का प्रतिफल आशातीत रहा। उनके भाव भरे संगीत और प्रवचन सुनने के लिए हर जगह हजारों की संख्या में उच्च स्तर का जनसमुदाय एकत्रित होता रहा। जिनने यह उद्बोधन सुना वे आश्चर्यचकित हो गए कि यह छोटी आयु की किशोरियां बड़े बड़े अभ्यस्त वक्ताओं से बढ़कर किस प्रकार इतने उच्च कोटि के प्रवचन कर सकी है। उनकी शिक्षा और संरक्षिका की हर जगह भूरी भूरी प्रशंसा हुई। शोध संस्थान के नाम से चलाया जा रहा है। ये तीन फलगी हटकर ठीक गंगा तट पर सप्त सरोवर के निकट है। यह आश्रम तीन मंजिल का है। नीचे की मंजिल में आद्य शक्ति गायत्री के 24 अक्षरों की 24 कमरों में 24 प्रतिमाएं हैं। उनके साथ ही यह उल्लेख भी है कि 24 अवतार, 24 देवता, 24 ऋषि, 24 यंत्र किस प्रकार इन अक्षरों की महाशक्ति के साथ जुड़े हुए हैं। इस मंजिल का ध्यान पूर्वक पर्यवेक्षण करने पर दर्शकों की समझ में गायत्री महाशक्ति की गरिमा का स्वरूप सहज समझ में आता है। आश्रम की दूसरी मंजिल पर अध्यात्म और विज्ञान के समन्वय का निर्धारण करने वाली प्रयोगशाला है। इनमें ऐसे बहुमूल्य यंत्र लगे हैं जो अपने प्रयोजन की आवश्यकताओं को भली प्रकार पूरी कर सके। तीसरी मंजिल में ऐसा पुस्तकालय है जिसमें अभीष्ट अनुसंधान में सहायक सिद्ध हो सकने वाले ग्रंथ देश विदेश से मंगाकर 24 कमरों में व्यवस्थित रूप से रखे हुए हैं। नई पीढ़ी प्रत्यक्षवाद एवं बुद्धिवाद को मान्यता देती है। पुरातन काल में शास्त्र प्रमाण एवं आप्त वचन जन साधारण का समाधान कर देते थे। वो श्रद्धा विश्वास का जमाना अब नहीं रहा। अब हर प्रतिपादन के संबंध में तर्क, तथ्य और प्रमाण मांगे जाते हैं। इससे कम में विचारशील वर्ग का समाधान नहीं होता। समय की मांग को ध्यान में रखते हुए यह अन्वेषण अनुसंधान खड़ा किया गया है। इसमें गायत्री की शब्द शक्ति और यज्ञ की आरोग्यवर्धक पर्जन्य वशनी क्षमता की खोजबीन की जाती है। अग्निहोत्र पर अनुसंधान के लिए आश्रम के मध्य प्रांगण में एक यज्ञशाला परीक्षण के निमित्त बनाई गई है। इसमें लगे हुए यंत्र उपकरणों को देखकर प्रस्तुत अनुसंधान के प्रति संस्थापकों की सूझबूझ एवं विधि व्यवस्था पर विज्ञान में रुचि रखने वाले मुक्त कंठ से सराहना किए बिना नहीं रहते।
ब्रह्मवर्चस के शोधकर्ताओं में MD, MS, PhD, science के पोस्ट ग्रेजुएट, डबल एमए स्तर के लोग हैं। उनने अपनी हजारों रुपये मासिक की आय में ठोकर मारकर इस इस प्रवास अवधि में ही अनेकों पत्र आते रहे कि इन देवियों में से एक को हमारे घर की लक्ष्मी बनने देने का अनुग्रह किया जाए। कन्या विद्यालय की सभी लड़कियां सुयोग्य घरानों में गईं और वहां उनने अपना परिवार स्वर्गोपम बनाकर दिखाया। इन दिनों वह व्यवस्था इसलिए बंद है कि शांति कुंज में नर नारियों का घमासान रहता है, जबकि कन्या शिक्षण के लिए ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए जिसमें पुरुषों का आवागमन न रहे। कहीं अन्यत्र ऐसी व्यवस्था बन पड़ेगी तो उसका प्रबंध नए सिरे से किया जाएगा। नारी शिक्षा एवं नारी जागरण की आवश्यकता का महत्व कितना बड़ा चढ़ा है, ये समझते हुए उसके निमित्त दूसरा उपयुक्त व्यवस्था क्रम माताजी द्वारा सोचा और बनाया जा रहा है। शांति कुंज के तत्वावधान में एक दूसरा आश्रम ब्रह्मवर्चस महान उद्देश्य की पूर्ति के लिए निःशुल्क समय दिया है। ग्रंथों की खोजबीन के लिए संस्कृत, हिंदी, अंग्रेजी के ग्रेजुएट स्तर के विद्वान कार्यरत हैं। उनके प्रयत्नों से ऐसे तथ्य ज्ञात हुए हैं जिनके आधार पर गायत्री महामंत्र एवं अग्निहोत्र की जीवनोपयोगी क्षमता का ज्ञान होता है और उसके आधार पर हर दृष्टि से लाभान्वित होने का अवसर मिलता है। आध्यात्म सिद्धांतों को सिद्ध विज्ञान की साक्षी में किया जाए, दोनों को एक दूसरे का पूरक सहयोगी बनाया जाए। इस आवश्यकता की पूर्ति के लिए विश्व के कोने कोने से आस्तिक एवं दार्शनिक समुदाय मांग कर रहा था, पर यह समझ में नहीं आता था कि इसे किस प्रकार संभव किया जाए। इसे देव संस्कृति का सौभाग्य ही कहना चाहिए कि उसके द्वारा इस प्रयोजन की पूर्ति चार हो रही है। ये प्रयास नैतिकता, आदर्शवादिता एवं परोक्ष जीवन की महान क्षमता को बुद्धि संगत आधार पर सिद्ध एवं प्रत्यक्ष करने जा रहा है। ब्रह्मवर्चस शोध संस्थान का लक्ष्य एवं प्रयास ऐसा है जिसे अपने धन का अनोखा ही कहा जा सकता है।